हेलो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का लाइव सेशन। देखिए आज का लाइव सेशन स्पेशली रखा गया है जो सीजीएल 2018 pre का पेपर आया था, ठीक है, उसकी आपको पीडीएफ मिल जाएगी पीडीएफ सेक्शन के अंदर, जो आपको बाद में डाउनलोड करनी है, ठीक है। फिलहाल आपको ये देखना है लाइव सेशन, सामने आपके क्वेश्चन चलेंगे और अप्रोच आपको देखनी है कि क्या क्या आपकी अप्रोच रहनी चाहिए आने वाले एग्जाम को लेकर, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन से हम स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले पढ़ाई करेंगे, सारी चीज़ें देखेंगे कि जो सीजीएल 2018 pre का 4 june का पहली शिफ्ट का एग्जाम था उसके क्वेश्चन देखेंगे कि कैसे कैसे क्वेश्चन में क्या क्या हो सकता था, कितने क्वेश्चन ऐसे थे जिसमें कैलकुलेशन बहुत बड़ी थी और कितने क्वेश्चन ऐसे थे जिसके अंदर कैलकुलेशन आप बचा सकते थे या पेन फ्री हैबिट इस्तेमाल कर सकते थे। आइए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। पहला क्वेश्चन लेंगे। पहला क्वेश्चन है आपका डीआई का क्वेश्चन है आपके सामने। 2012, 14 और 15 के अंदर कार की जो बिक्री है वो कितने प्रतिशत ज़्यादा है एक है 13 और 16 की तुलना में। एक ही अगर बात करें 13 और 16 की तो वो हो गया 91, ठीक है। 35 प्लस 56 जो कि आपका 91 हो जाएगा। अगर बात करी जाए कार बी की तो ये हो गया 120। ये इससे कितना अधिक है ये आपको बताना है, कितने प्रतिशत, उनतीस बटे इक्यानवे, ठीक है। अगर देखिए यहाँ पर ध्यान से समझने वाली बात है क्योंकि कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, थोड़ा परसेंटेज में आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा। अगर आप ध्यान से देखते हैं, अगर मैं इसे 30 ले लेता हूँ तो भी 1/3 नहीं बनेगा, यानी अगर ये 30 होता तो भी 1/3 नहीं आता, ठीक है, यानी 33.33% से कम आता। 33.33% से कम आप देख सकते हैं कौन सा ऑप्शन है आपके सामने है 31.9, तो 31.9% आपका आंसर आ जाएगा क्योंकि ये 29 है तो 33.33 से भी कम मिलेगा आपको। कैलकुलेशन करना चाहें तो पूरा कर सकते हैं और फिर आंसर मार्क कर सकते हैं। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। सेकंड क्वेश्चन देखेंगे। सेकंड क्वेश्चन में देखिए क्या कह रहा है, 120 को x प्रतिशत कम किया गया, 120 को x प्रतिशत कम किया गया और 40 को x प्रतिशत बढ़ाया गया, तो ये दोनों बराबर हैं, ठीक है, ये दोनों इंक्रीमेंट आपको बराबर दे रखा है। अगर आप देखते हैं ये एक बटा तीन हो गया। जैसा कि आपने मेरे पहले वाले भी सेशन देखे होंगे, पहले सेशंस में मैंने आपको बताया इस टाइप की इक्वेशन में जरूरी नहीं है क्रॉस मल्टीप्लाई करना। आप देख सकते हैं एक अनुपात तीन, टोटल करेंगे चार यूनिट, ये टोटल करेंगे दो सौ, चार यूनिट अगर दो सौ है, एक यूनिट पचास हो जाएगा, एक पचास हो गया तो एक्स की वैल्यू भी पचास आ जाएगी। पर यहाँ पर आपसे एक्स की वैल्यू नहीं पूछी, क्वेश्चन थोड़ा कैलकुलेटिव है, इसके आगे जाना है। आपसे पूछा गया है पचास परसेंट ऑफ दो सौ दस यानी एक सौ पाँच हो गया, और सत्तर परसेंट ऑफ एक सौ अस्सी जो कि एक सौ छब्बीस हो गया। कितना ज़्यादा है, इक्कीस ज़्यादा हो गया, तो इक्कीस बटे एक सौ छब्बीस जो कि एक बटा छः हो जाएगा, सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत हो जाएगा। ठीक है, तो सोलह सही दो बटा तीन प्रतिशत आपका आंसर आ जाएगा। इतना लिखना नहीं है, लिखने वाला पार्ट ये जरूर कहूँगा। और इसमें भी देखिए क्या करना है, जैसे कि ये आ गया फोर्टी बाई वन ट्वेंटी, मैं डायरेक्ट देखूंगा एक बटा तीन, चार यूनिट की वैल्यू दो सौ, एक यूनिट की वैल्यू हो गई आपकी पचास, ये पचास तो ये पचास, तो x की वैल्यू फिफ्टी आ गई। x की वैल्यू अगर फिफ्टी आ गई तो फिफ्टी परसेंट दो सौ दस का, सेवेंटी परसेंट अस्सी का, वन एट्टी का। ठीक है, तो आपने देखा ये आ गया एक सौ छब्बीस, ये आ गया एक सौ पाँच, कितना ज़्यादा है, इक्कीस ज़्यादा है, यानी ये इससे इक्कीस कम है, तो इक्कीस बटा एक सौ छब्बीस करेंगे, एक बटा छः, एक बटा छः से आप परसेंटेज निकाल लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए थर्ड क्वेश्चन क्या बोल रहा है, दो लगातार छूट दी जाती है, सात सौ बीस रुपये मार्क प्राइस है और टोटल डिस्काउंट मिलता है इतने का दो सौ उनसठ पॉइंट दो जीरो। अगर मैं बहत्तर से काटता हूँ, बहत्तर तीया दो सौ सोलह, ठीक है, थर्टी थ्री बचेगा, thirty six percent, thirty six percent net आएगा। और आपको बताया गया है सक्सेसिव डिस्काउंट है दोनों एक्स परसेंट की। थर्टी सिक्स नेट कब आता है, जब एक्स की वैल्यू ट्वेंटी होगी, ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी का स्क्वायर अपॉन हंड्रेड, ठीक है, जो कि आपका थर्टी सिक्स परसेंट आ जाएगा। आइए फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। फोर्थ क्वेश्चन आपका डीआई का है। डीआई वाला पार्ट अगर आप देखें, एवरेज अगर आप निकालते हैं डी का, एवरेज अगर टोटल करते हैं, ठीक है, एवरेज अगर मैं टोटल करूंगा तो ये हो जाएगा इक्यावन प्लस चौबीस पिचहत्तर एक सौ पाँच और ये हो गया सौ, दो सौ पाँच बटे पाँच जो कि फोर्टी वन हो गया। अब फोर्टी वन से कम देखना है आपको बी में कितने में है, एक तो फोर्टी हो गया, एक थर्टी एट, यानी दो में, ये आपका आंसर हो जाएगा, यानी टू आंसर मार्क कर देंगे।
देखिए कुछ क्वेश्चन ऐसे भी हैं जो कैलकुलेटिव हैं, कुछ क्वेश्चन ऐसे भी हैं जिनमें आप कैलकुलेशन अवॉइड कर सकते हैं। जैसे कि आप कहते हैं कि पेन फ्री हैबिट्स, ठीक है, तो पेन फ्री हैबिट्स जो है वो आपको इस्तेमाल करनी है, काफ़ी जगह स्टेप स्किपिंग भी करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं देखता हूँ, अगर पांचवा क्वेश्चन एक अच्छा क्वेश्चन है जो मैं कहूँगा कैलकुलेटिव क्वेश्चन में था, X Z equals to Y square, ठीक है, X Z equals to Y square है, एक तरीके से जीपी सीरीज हो गई। जीपी सीरीज में जो आप मैक्सिमम जगह यूज करते हैं, ठीक है, वो आप यूज करते हैं फॉर्मेशन फोर, सिक्स और नाइन, ये इंटू ये इसके स्क्वायर के बराबर, दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होती हैं इससे। देखिए नौ छः पंद्रह चार उन्नीस, इसका स्क्वायर सोलह और छत्तीस बावन और इक्यासी वन थर्टी थ्री, ये भी सेटिस्फाई हो गई। आपको निकालना है अंतर जेड और एक्स के बीच में, जो कि नौ माइनस चार पाँच हो गया। हालांकि ये कहूँगा कि अगर ये क्वेश्चन आपको इस पैटर्न पे नहीं पता और आपको बनाना पड़ रहा है तो आपको लीव करना ज़्यादा बेटर है, फिर आपको लीव करना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि पूरा आप सीरीज बना के सॉल्व कर रहे हैं इसे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, सिक्स्थ क्वेश्चन। क्वेश्चन देखिए इजी है, ज्योमेट्री के सेशन में आपने किया हुआ है। ए बी सी एफ और ई, एफ ई बी सी के समांतर है, F E divide triangle into two parts of equal area. Area अगर इक्वल है तो साइड का रेशियो हो जाएगा one is to root two, ये वन हो जाएगा तो ये रूट टू माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। ए डी परपेंडिकुलर है बी सी के और ये इसे जी पे इंटरसेक्ट करती है, आपको निकालना है G D is to A G, G D is to A G. देखिए जो रेशियो इसका है वही रेशियो इसका रहेगा, तो root two minus one is to one. तो ज़्यादा कुछ करने वाला पार्ट नहीं था, डायरेक्ट देखना था आपको। सिमिलर ट्राइंगल बनेंगे दोनों, तो जो अनुपात इसका है वही अनुपात इनकी हाइट का रहेगा और आपको G D is to A G निकालना है। सेवंथ क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन मैं कहूँगा थोड़ा सा कैलकुलेटिव है। एट जीरो टू एट तीन साल में हो जाती है कोई राशि और अगले तीन साल में मिला के बारह सौ बारह हज़ार बयालीस, तो फोर जीरो वन फोर का इंटरेस्ट मिल जाता है, यानी फिफ्टी परसेंट का इंटरेस्ट मिलता है। फिफ्टी परसेंट का इंटरेस्ट मिलने का मतलब है तीन साल की बात यहाँ पर है, तीन साल की बात यहाँ पर है, यहाँ पर भी फिफ्टी परसेंट मिलेगा। तो ये कितने की वैल्यू हो गई, डेढ़ सौ परसेंट की, यानी तीन यूनिट की। तीन यूनिट की वैल्यू अगर ये है आपको निकालनी है सम इज, दो यूनिट की वैल्यू निकालनी है। अब आप देखते हैं तीन यूनिट की वैल्यू अगर ये है, दो यूनिट की क्या होगी। अगर मैं लास्ट डिजिट ही देखता हूँ, तीन से अगर आठ लाना है तो लास्ट में किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, सिक्स से। और यहाँ पर आप देखते हैं अगर सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो लास्ट में टू आ जाएगा।
तो लास्ट डिजिट से आप कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, ये जरूर कहूँगा कि यहाँ डीएस आपको नहीं लगाना, क्योंकि आपने देखा ऑप्शन में एक जैसे नंबर आगे पीछे लिखे हैं, ठीक है। ये पार्ट मैंने क्लास में क्लियर किया आपको कि कब आपको लगाना है और कब किस तरीके से लगाना है, तो यहाँ लास्ट डिजिट का कॉन्सेप्ट आप लगा सकते हैं। आठवां क्वेश्चन देखते हैं। टाइप ई की अगर बात करें तो देखिए बयालीस तिरतालीस हो गया, पिचासी, पाँच नब्बे, एक सौ बीस, एक सौ साठ, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी यूनिट तीन सौ साठ डिग्री को रिप्रेजेंट करेगी। हाँ, ये चीज जरूर ध्यान रखिए। देखिए जैसे मैं कैलकुलेशन कर रहा हूँ, कैलकुलेशन वाले पार्ट में मैंने क्या किया, सीधा सीधा कैलकुलेट कर रहा हूँ, बयालीस ये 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 ये, आपको भी कोशिश यही करनी है। ऐसा नहीं है कि पहले आप लिख रहे हैं उसके अंदर और फिर आप ऐड कर रहे हैं बाद में। तो यही पेन फ्री हैबिट्स का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। जो आपको इंस्पेक्टर चालीसा की पीडीएफ दे रखी है वो आपको मैंने बोला है डेली बेसिस पे करनी है, डेली बेसिस पे करिए, ये हैबिट अपने आप बन जाएगी। एक सौ अस्सी की वैल्यू अगर तीन सौ साठ डिग्री है, आपको बताना है सेंट्रल एंगल दो सौ, दो हज़ार तेरह का, दुगना हो गया, दुगना हो गया, 84 डिग्री हो गया, ठीक है। तो सॉल्यूशन पार्ट सिंपल रहेगा इसका, मैंने कहा, ठीक है, इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बोर्ड मास पे है। अगर मैं ब्रैकेट वाला पार्ट सॉल्व करता हूँ पहले, तो ये हो गया चार प्लस चार इंटू चार, सोलह बटे सोलह एक हो गया, माइनस चार बटा चार इंटू चार, ठीक है, ये हो जाएगा आपका चार प्लस एक माइनस चार, ठीक है, क्योंकि बीच में माइनस साइन है, फोर से फोर कट जाएगा, डिवाइड आ गया, ये आ गया two into three divide by two into three into two, तो ये हो गया आपका टू, तो आपका आंसर हो जाएगा। हाँ, ये क्वेश्चन जरूर कहूंगा, इसके अंदर कई बार ऐसा होता है टाइम लग जाता है, ये गलत हो जाता है। बोर्ड मास लगाना है सबसे पहले ब्रैकेट में, फिर ऑफ, फिर डिवाइड, फिर मल्टीप्लाई, फिर एडिशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, टेंथ क्वेश्चन। टेंथ क्वेश्चन तो बेसिक क्वेश्चन ही है, आपको पता है। देखिए कई मिक्स्ड पार्ट टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे आपको, कोई क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा आसान है, कोई क्वेश्चन कैलकुलेटिव है। यही आपका मेंस में ही रहेगा। मेंस में मैं फोकस हमेशा कहूँगा कि आपका एडवांस पार्ट पे ज़्यादा रहता है, तो एडवांस पार्ट को ज़्यादा अच्छी तरीके से करना है। जैसे pre के अंदर अगर बात करें तो अर्थमेटिक पार्ट पे फोकस थोड़ा ज़्यादा है, एडवांस पार्ट पे कम है। टेंथ क्वेश्चन अगर आप देखते हैं, देखिए एडवांस पार्ट बहुत सिंपल है और एक बहुत बेसिक सा क्वेश्चन, बी ओ सी।
आपको पता है 90 प्लस हाफ इसका बराबर हो गया 122, तो 90 में क्या जुड़ा 32, 32 क्या हो गया ए का आधा, तो ये कितना हो गया 64 डिग्री हो गया। 64 डिग्री आपका आंसर हो जाएगा। प्रॉपर्टी पढ़िए बिल्कुल बेसिक, नाइन ये लिखने की जरूरत नहीं है कि 90 plus half angle A equals to 122 degree होगा। हाफ एंगल ए को आप सॉल्व कर रहे हैं, ये 32 आ गया, फिर आप ए के लिए सॉल्व कर रहे हैं 64 आ गया। इन छोटी छोटी चीजों को अवॉइड करना है। ये 122 आ गया, 90 plus half A, half A की वैल्यू कितनी हो गई 32 हो गई, हाफ ए 32 है तो ए चौसठ हो गया, 64 आपका आंसर हो गया। इलेवेंथ क्वेश्चन, इलेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है देखिए, ए बी और सी की एफिशिएंसी का अनुपात दे रखा है 2 5 3, मिलकर वो काम करते हैं, मिलकर काम करेंगे 5 2 7 3 10, 10 यूनिट काम हो गया। कितने दिन काम करते हैं 27 दिन काम करते हैं। बी और सी 4/9 काम को कितने दिन में पूरा करेगी करेंगे। तो सबसे पहले हमें ये देखना है कि बी और सी मिलकर इस काम को, पूरे काम को कितने दिन में करेंगे। बी और सी टोटल काम कर रहे हैं 5 और 3 8, पूरे काम को करेंगे इतने दिन में, पर आपको निकालना है 4/9 काम को, तो आप 4/9 से गुणा कर देंगे। ये 3 हो गया, ये 2, 8 पंजे 40 हो गया, 15 आंसर हो जाएगा। तो 15 आपका आंसर हो जाएगा। घर पे भी प्रैक्टिस करते वक्त थोड़ा ये कोशिश करिए, इतना इतना ही लिखा जाए, किसी को एक्सप्लेनेशन नहीं देना आपको, किसी को समझाना नहीं है, केवल जल्दी से आंसर मार्क करना है। जैसे कि पढ़ाया जा रहा है आपको, पेन फ्री हैबिट्स आपको लगानी है डेली रूटीन के अंदर, ठीक है। जो बेसिक कैलकुलेशन है कोशिश करिए वो दिमाग में ही हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ेंगे। एक वृत्त त्रिभुज एबीसी के अंदर अंकित किया जाता है जो इसे आर, पी और क्यू बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है। ए क्यू 4.5, पी सी 5.5 और बी आर 6। आपको निकालना है इसका परिमाप। बहुत सिंपल क्वेश्चन, देखिए जो ये होगा वो ये होगा, जो ये होगा वो ये होगा, जो ये होगा वो ये होगा, यानी अगर आप टोटल करके 2 से मल्टीप्लाई कर दें तो परिमाप आ जाएगा। 5.5, 6, 4 10, 6 16, 16 दूनी 32, तो 32 आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, कोशिश करिए। देखिए मैंने डायग्राम इसलिए बनाया कि आपको समझाना है। अगर आपको प्रैक्टिस अच्छी करी हुई है आपको पता होगा कि बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है। एक साइड ये दे रखी है तो ये इसके बराबर, ये इसके बराबर, ये इसके बराबर, मल्टीप्लाई बाय 2 करेंगे 32 आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 13।
तीन सौ चौरासी किलोमीटर किसी दूरी से तय करता है, यदि स्पीड कम हो जाती है तो दो घंटे अधिक लगते हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन आपको दे रखा है, एक्स के लिए सॉल्व करेंगे और फिर आपका आंसर आएगा। दूसरा आप ये भी कर सकते हैं, जैसे कि एक प्लेन वाला क्वेश्चन है टाइम एंड डिस्टेंस के अंदर सेम उसी पैटर्न पे आप कर सकते हैं। जैसे कि 16 की स्पीड अगर कम होती है, टाइम दो घंटे, बत्तीस होती है, ठीक है, आपने देखा 16 की हो गई, बत्तीस की हो गई, फिर 48 की हो गई, फिर चौंसठ की हो गई, तो टू से फोर हो गया, फोर से सिक्स, सिक्स से एट। ये स्पीड ले लेते हैं हम, ये टाइम ले लेते हैं और क्रॉस मल्टीप्लाई करके चेक करते हैं और ऐसे नंबर पे रुकते हैं जो डिस्टेंस के बराबर बनेगा। 384, आपने देखा अड़तालीस इंटू आठ, चौंसठ इंटू छः, थ्री एट्टी फोर हो गया, यानी ओरिजिनल स्पीड अगर उसकी चौंसठ थी अब 48 है। ओरिजिनल टाइम की बात करी जाए अगर तो वो आठ था, अब छः है। ठीक है, ओरिजिनल टाइम उसका छः था, अब आठ हो गया। ठीक है, सिक्स से एट। अब देखिए देखने वाली बात ये, ये तो समझाने वाला पार्ट था, आपने क्वेश्चन में या तो आप एक्स से सॉल्व करिए या आप इससे सॉल्व करिए। आपने ये देखा कि आपको निकालना क्या है, जो स्पीड है 64, इसका 75%, यानी ये आपका 48 हो जाएगा, तो 48 आपका आंसर हो जाएगा। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। देखिए जैसे जैसा आपको बताया जा रहा है आपको वैसे वैसे करना है, ठीक है, ध्यान से करना है बिल्कुल। थोड़ा सा इंतजार करिए, देखिए अभी मैं आता हूँ आपके पास, दोबारा से बात करने के लिए आऊँगा, पर पहले आप क्वेश्चन करिए। देखिए लाइव सेशन जो रखे गए हैं वो केवल आपकी मेन पढ़ाई के लिए रखे गए हैं, पहले आपको पढ़ना है अच्छी तरीके से। जैसे आज मैंने कोशिश करी आपको ये पेपर अपलोड करने की, ऐसी हम कोशिश करेंगे आगे भी कि मेन से पहले ज़्यादा से ज़्यादा पेपर के सोल्यूशन आपको प्रोवाइड कराए जाएं, क्योंकि इससे आपको एक आइडिया भी लगे पढ़ना ऐसे और करना ऐसे है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 अगर आप ध्यान से देखें, क्वेश्चन नंबर 14 में क्या कह रहा है, देखिए डीआई का क्वेश्चन है, total production of car A in 2014, जो कि हो गया आपका और टाइप सी इन 2013 48 और 36 जो कि हो गया आपका 84। देखने वाला पार्ट है। देखिए डीआई के अंदर काफी सारी चीजें ऐसी रहती हैं, इस टाइप के क्वेश्चन में गलती ये रहती है कि आप एक डाटा के साथ दूसरा डाटा मिक्स कर देते हैं, और मेन क्वेश्चन ये दिया भी इसलिए जाता है, कोई कैलकुलेशन कराने के लिए नहीं दिया जाता। 84 हो गया आपका। अगर बात करी जाए बी की 2016 में जो कि 56 हो गया, ई की 2015 में, ठीक है, जो कि 35 हो गया, जो कि आपका 91 हो गया। तो 7 से काटते हैं अगर तो बारह अनुपात तेरह, ये आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा ध्यान से देखना है और फिर आंसर मार्क करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 15, 9 अंकों की एक संख्या है nine eight five X three six seven eight Y. ये बोलता है ये 72 से डिवाइड होती है। 72 के अंदर क्या आ रहा है, 4 आ रहा है और 8 भी आ रहा है। ठीक है, तो ये 8 से डिवाइड होगा नंबर। अगर मैं 8 से भाग करता हूँ तो आखिरी 3 डिजिट देखनी पड़ती है। 8 से देखते हैं, 8 नहीं 72 बचा 6, तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, 4 आ जाएगी। तो y की जगह क्या रखना पड़ेगा आपको, 4 रखना पड़ेगा। ठीक है, y की वैल्यू 4 आ गई। अब ये नंबर 9 से भी भाग हो रहा है। 9 से भाग करने के लिए आपने देखा 9 कट गया, 6 और 3 9 कट गया। ठीक है, आपने देखा 8 7 15 4 19 5 24 8 32, 32 हो गया। 32 के अंदर क्या जोड़ें जो 9 से भाग हो जाए, 4। x की जगह आप 4 रख देते हैं, तो x भी 4 और y भी 4। निकालना क्या है आपको, four x minus three Y. जब x भी 4 है और y भी 4 है तो x और y की वैल्यू डालने की जरूरत नहीं है, यानी four x minus three x यानी x की वैल्यू पूछी है, तो 4 आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो 4 आपका आंसर आ जाएगा। कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, इसलिए मैं बार बार बोलता हूँ कि समझ के पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है। ऐसा नहीं कि आप स्पेसिफिक क्वेश्चन रट के चले गए या आपने डिविजिबिलिटी रूल सिर्फ पढ़ रखे हैं, उसका इंप्लीमेंटेशन भी पढ़ा होना चाहिए आपको। जैसे कि आप देखते हैं MG concept में भी हम काफ़ी जगह डिविजिबिलिटी रूल लगाते हैं, पूरा रोल ही डिविजिबिलिटी रूल्स का है। अगर हमें डिविजिबिलिटी रूल्स नहीं पता तो हम MG concept नहीं लगा सकते। सेम वही फंडा है। देखिए अगर आपने चीज़ें समझ रखी हैं तो आप इजीली कर सकते हैं, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 16। ए और बी की आयु का अनुपात चार अनुपात पाँच था 4 वर्ष पहले, 8 साल बाद ये अनुपात 11-13 हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए दो बंदों की आयु संबंधित प्रॉब्लम है तो आपको बताया गया था कि जो अंतर है वो समान रहता है। अंतर क्या है 2 का, अंतर क्या है 1 का, तो ये 8 हो गया, ये 10 हो गया। अगर ये 8 10 है, 8 से यहाँ तक, यहाँ 4 साल की बात हो रही है या 8 साल की, तो टोटल देखा जाए तो 12 साल की।
आठ को आप इस तरीके से भी देख सकते हैं, चार चार और चार, यानी तीन इंटरवल। तो आठ से क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा, दस से क्या हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। ये क्या है, प्रेजेंट, ठीक है। तो टोटल कितना हो गया, बीस, और एक यूनिट की वैल्यू कितनी है, चार, तो अस्सी आपका आंसर आ जाएगा। ये बेसिक पे ही कहूंगा मैं क्वेश्चन, क्वेश्चन मुश्किल नहीं था, सिंपल क्वेश्चन था। ये क्वेश्चन अच्छा लगा मेरे को, ये क्वेश्चन अच्छा था। एक वृत्त है जिसका रेडियस दस सेंटीमीटर है और केंद्र ओ है, पी क्यू और पी आर बनाई जाती है और ये इसे एस बिंदु पर काटता है। आपको दे रखा है बारह बारह और रेडियस आपको पूरा दे रखा है और आपको लेंथ निकालनी है ओ एस की, यानी ये लेंथ निकालनी है आपको। देखिए क्योंकि आप देख सकते हैं ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है, यानी समद्विबाहु त्रिभुज, और ये क्या हो गया, इसका सरकम सर्कल हो गया, यानी परिवृत्त हो गया। तो ये क्या होगा, इसका परिकेंद्र होगा, और परिकेंद्र किसके साथ बनता है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर के साथ बनता है, यानी ये इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होगा, ये परपेंडिकुलर बनेगी लाइन यहाँ पर, ठीक है, यानी आप कहेंगे ये परपेंडिकुलर है। अब आपको लेंथ निकालनी है किसकी, ओएस की। ओएस लेंथ निकालनी है आपको, हाँ ओएस की लेंथ निकालनी है। अगर आप देखते हैं आइसोसेलेस ट्रायंगल और बीच में हाइट, हाइट अगर मैं बोलता हूँ एच, तो ये फॉर्मूला होता है A B upon two into R, तो एक सौ चवालीस बटा बीस जो कि आपका सेवन पॉइंट टू हो जाएगा, ठीक है, सेवन पॉइंट टू हो गया। अब आपको दे रखा है, आपको लेंथ निकालनी है ओ एस की, ठीक है, ये तो सेवन पॉइंट टू हो गया, और ये यहाँ से लेके यहाँ तक क्या है, रेडियस है, तो ten minus seven point two equals to two point eight, तो टू पॉइंट एट आपका आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन अच्छा था, जो मैं कहूँगा कि एडवांस पार्ट में एक कोई अच्छा क्वेश्चन आया तो उनमें से एक था ये, ठीक है। इसमें आपको ये प्रेडिक्ट करना पड़ेगा, ये सरकम सेंटर बनेगा, इसके साथ ये परपेंडिकुलर रहेगा, ये रेडियस दस दे रखा है, ये लेंथ आपको निकालनी पड़ेगी। फॉर्मूला हमने क्लास में ही लिखा है, R equal to A B by two S C, देखिएगा ClassNotes में। तो एल्टीट्यूड निकालना है, सरकम रेडियस आपको दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एटीन्थ क्वेश्चन। एटीन्थ क्वेश्चन अगर हम देखते हैं, देखिए अगर आप साइड का रेशियो देखते हैं ए बाय ए, तो ये आ जाएगा टू इज टू वन। ऐसा कैसे आ जाएगा? क्योंकि वॉल्यूम का रेशियो क्या हो गया, एट इज टू वन हो गया, तो साइड का रेशियो क्या हुआ, क्यूब रूट करेंगे टू इज टू वन आ जाएगा। ठीक है, अब आपको क्या निकालना है, ratio of surface area of original cube, surface area original cube का यानी six into A square, sum of the surface area of three of the smaller cube, three smaller cube. ये मैं लिख रहा हूँ, आपको लिखना नहीं है। स्मॉलर क्यूब की साइड कितनी है, एक, एक का स्क्वायर इंटू छः, एक का हो गया इंटू तीन करेंगे तो ये हो गया आपका फोर बाई थ्री, तो फोर बाई थ्री आपका आंसर आ जाएगा। इंटू थ्री इसलिए करा क्योंकि तीन क्यूब लेने हैं आपको छोटे वाले। तो करने वाला पार्ट ये था कि आप अगर इसमें देखते हैं डायरेक्ट ही, अगर मैं डायरेक्ट देखता हूँ, इतना पार्ट लिखने वाला नहीं है। एट इज टू वन है तो टू इज टू वन हो गया, बड़े का एरिया हो गया सिक्स इंटू टू स्क्वायर, छोटे का एरिया हो गया आपका सिक्स इंटू वन का स्क्वायर, और छोटे वाले कितने हैं, तीन है, इससे ये गया, ये आंसर आ गया। केवल ये वाला पार्ट है लिखने वाला, ये समझाने के लिए लिखा गया है। नाइनटीन क्वेश्चन देखते हैं, ये तो डायरेक्ट है। अगर ये पी स्क्वायर माइनस वन है, ये पी स्क्वायर प्लस वन है, ये होता है टू पी। ठीक है, ए प्लस बी का whole square, A minus B का whole square equal to four A B. ठीक है, तो टू पी आ जाता है, कॉस थीटा आ जाएगा two P upon one plus P square, ये डायरेक्ट होता है हमारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बीसवां क्वेश्चन। बीसवें क्वेश्चन के अंदर अगर आप देखते हैं, देखिए दो चीज हो सकती है। अगर मैं two plus tan square theta को तोड़ता हूँ तो हो जाएगा one plus tan square theta, one plus cot square theta, one plus tan square हो गया सेक स्क्वायर थीटा और ये हो गया कॉसेक स्क्वायर, बीच में प्लस आ गया सेक थीटा कॉसेक थीटा, ये आ गया आपका sec theta cosec theta. Cosec से कॉसेक गया, सेक से सेक गया, सेक अपॉन कॉसेक यानी टेन, कॉसेक अपॉन सेक यानी कॉट। टेन प्लस कॉट की डायरेक्ट प्रॉपर्टी बताई थी क्या होती है, two upon sine two theta. Two upon sine two theta का मतलब है one upon sine theta cos theta, one upon sine theta cos theta यानी कॉसेक थीटा सेक थीटा। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। दूसरा आप वैल्यू भी पुट कर सकते हैं, अगर आप थीटा की जगह सिक्सटी पुट करते हैं और वेरीफाई करते हैं तो ये हो गया दो प्लस तीन पाँच हो गया, पाँच प्लस एक बटा तीन, सेक सिक्सटी हो गया आपका, ये टू हो गया, कॉस सिक्सटी हो गया फोर बाई रूट थ्री हो गया, तो सोलह ये हो गया चार बटे रूट तीन। वेरीफाई करेंगे बी ऑप्शन के अंदर, ये चार बटा रूट तीन आ जाएगा आपका। ठीक है, ये ऑप्शन आपका वेरीफाई हो जाएगा।
इक्कीसवां क्वेश्चन, ये तो देखिए इस टाइप के पैटर्न पे, चेंजिंग ऑफ पैटर्न पे मैंने क्वेश्चन कराया है। अलजेब्रा की वीडियोस देखिए पुरानी, ठीक है, या जो क्लास कर रहे हैं बच्चे वो जानते हैं कि अलजेब्रा में हमने इस पैटर्न पे क्वेश्चन किया है। X four plus one by x four आपको दे रखा है वन नाइन्टी फोर, ये नहीं लिखूंगा मैं। एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर, देखिए x four plus one by x four nine one ninety four कब होगा, जब आप देख सकते हैं x plus one by x आपका फोर होगा, ठीक है। X plus one by x equal to four को हमने कैसे लिखा था, इस तरीके से लिखा था क्लास के अंदर देखें तो, ठीक है। और आपको क्या निकालना है, x square plus four minus four x, x square minus four x plus four, plus four और कर दीजिए तो थ्री आ जाएगा, यानी थ्री आपका आंसर हो जाएगा। एक बार दोबारा से देख लेते हैं। आपने देखा x into x minus four equals to minus one, ये कहाँ से आया, ये हमने क्लास में किया है सारा। X plus one by x equals to four, इसके अंदर क्या क्या चेंज हो सकता है वो सभी चेंज के हिसाब से हमने क्वेश्चन किए थे, उन चेंज पे ही ये क्वेश्चन है। आपने देखा वन नाइन्टी फोर कब आता है, जब आपका ये होगा x plus one by x square equals to x plus one by x equals to four, यानी ये वैल्यू होगी। आपको वैल्यू किसकी निकालनी है, एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर, इसका मतलब x square minus four x, x square minus four x तो यहाँ पर है, प्लस क्या करना है, फोर करना है, प्लस फोर करेंगे थ्री आ जाएगा। ये क्वेश्चन मैं कहूँगा थोड़ा अच्छा था, पर ध्यान से देखना है इसके अंदर। देखिए ध्यान से देखने वाला पार्ट है। अगर आप देखते हैं a cube minus b cube upon a minus b, a cube minus b cube upon a minus b, तो अप्रोच क्या होनी चाहिए, a cube minus b cube upon a minus b का फॉर्मूला क्या होता है, a square plus b square plus a b. तो मैं केवल ये लिखूंगा, ए स्क्वायर यानी five x square plus b square plus a b, plus a b हो गया आपका थ्री रूट फिफ्टीन, ठीक है, इंटू एक्स वाई। तो ए की वैल्यू क्या आ गई आपकी फाइव आ गई, बी की वैल्यू क्या आ गई आपकी ट्वेंटी सेवन, सी की वैल्यू क्या आ गई थ्री रूट फिफ्टीन। अब आपको निकालना है six into a thirty plus b minus root fifteen into c पैंतालीस, सत्तावन माइनस पैंतालीस जो कि आपका बारह हो जाएगा, तो ट्वेल्व आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ट्वेल्व आंसर आ गया, पर लिखना केवल ये वाला पार्ट है, ऐसा नहीं एग्जाम में आप स्पेशली पहले पूरा क्वेश्चन ही लिख रहे हैं और फिर फॉर्मेशन बना रहे हैं। इस टाइप पे भी मैंने सर्ट्स में आपको क्वेश्चन बताया था, ऐसा क्वेश्चन बन सकता है, ऊपर a cube minus b cube पड़ा हो, नीचे ए माइनस बी पड़ा हो, और आप राइट साइड में डायरेक्ट देखते हैं a square plus a b plus b square. ऐसी मैंने बताया था प्लस के अंदर भी हो सकता है, और ये ओरिएंटेशन बहुत तरीके से चेंज हो सकती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आ गया आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री।
एक व्यक्ति को 15% की हानि होती है और 9% का फायदा होता है, यानी जो अंतर दे रखा है वो दे रखा है 24% की वैल्यू, जो आपको 30.60 दे रखी है। वैल्यू किसकी निकालनी है? 10% अगर वो फायदे पर बेचता है, 110 की वैल्यू निकालनी है। अब देखिए 110 की अगर वैल्यू निकालनी है तो 11 का मल्टीपल होना चाहिए, 11 का मल्टीपल, लेकिन अगर मैं देखता हूँ 8 और 1 9, पहला ऑप्शन तो नहीं है, दूसरा है और तीसरा है, दोनों ऑप्शन है आपके 11 के मल्टीपल, तो आंसर तो बी या सी में से होगा। फिर उसके बाद अगर आप देखते हैं 132, अगर मैं इसे 132 लिखता हूँ यानी 12 गुना, पर इसका 12 गुना थोड़ी दिख रहा है आपको ये, ठीक है, यानी आपने देखा 11 इंटू बारह एक सौ बत्तीस होता है, 24 इंटू बारह करेंगे आपका ये नहीं आएगा, ठीक है, तो इसका मतलब है ये वाला तो आंसर नहीं हो सकता, 132 नहीं हो सकता, 140.25 ही रहेगा। दूसरा क्या कर सकते हैं आप, डीएस लगा सकते हैं इसके अंदर। अगर मैं 3 से काट देता हूँ, ये 8 हो गया, ये कितना हो गया 10.2, ये हो गया आपका 110, यानी ये कितनी हो गई, 2 यूनिट हो गई, ठीक है। 8 3 दूनी 6 हो गया, नीचे अगर 8 है तो ऊपर 8 आ जाएगा, तो 6 इंटू आठ अड़तालीस हो गया, 48 का मतलब 3 हो गया, इसके अंकों का योग 3 होगा, ये आपका आंसर हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि आप पूरा ही कैलकुलेट करें, पूरा कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है, डीएस पार्ट लगा सकते हैं या आप इससे भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे, क्वेश्चन नंबर 24, four minus two sine square theta minus five cos theta equals to zero है, ठीक है। सबसे पहले आप कोशिश करेंगे इसके अंदर अपने आप ही वैल्यू डालने की। अगर मैं थीटा की जगह देखिए 0 डालता हूँ या 90 डालता हूँ तो वेरीफाई तो नहीं हो रहा है। थीटा की जगह अगर आप 60 डाल देते हैं, four minus two sine sixty यानी root three three by root three by two, उसका स्क्वायर करेंगे three by four minus five cos sixty five by two, तो two four minus three by two minus five by two यानी फोर माइनस फोर जीरो हो गया, ये वेरीफाई हो गया आपका। तो थीटा की वैल्यू 60 यहाँ डालेंगे, sine sixty root three by two, ठीक है, और फिर टेन सिक्सटी डाल देंगे आप और फिर इसे सॉल्व करेंगे। एक बार दोबारा से देख लेते हैं, देखिए four minus two sine square theta minus five cos theta, theta की वैल्यू अगर आपने 60 रखी, four minus two three by four minus five into one by two, ये हो गया three by two five by two, ये हो गया आपका 0, ठीक है, ये वेरीफाई हो गया। ये वैल्यू आप यहाँ रखेंगे root three by two plus one by root three, ठीक है, नहीं रूट थ्री आ जाएगा, तो ये आ जाएगा आपका, सॉल्व करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पच्चीसवा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25।
पच्चीसवें क्वेश्चन में देखिए क्या कह रहा है, ध्यान से देखने वाला पार्ट है। पच्चीसवें क्वेश्चन में कह रहा है कि बारह संख्या है, उनका औसत बयालीस है, पहली पांच का चालीस है, आखिरी पांच का चालीस है, पहली पांच का, पहली चार का चवालीस है, बची तीन नंबर, पांचवा, छठा और सातवां। ये क्वेश्चन मैं कहूंगा थोड़ा टाइम टेकिंग था, कैलकुलेटिव था, ठीक है। एक बार दोबारा से देख लेते हैं। दोबारा से अगर आप देखते हैं फिफ्थ, सिक्स और सेवन, बयालीस है, बारह नंबर का एवरेज, पांच नंबर ये रहे, चार नंबर ये रहे, नौ नंबर है, तीन ये रहे, बारह हो गए। इसका एवरेज चालीस है, इसका चवालीस है। अगर बात करी जाए ये एवरेज से कितना कम है, दो कम है, तो माइनस दो इंटू पाँच, ये कितना ज़्यादा है, दो ज़्यादा है, दो इंटू चार, तो आठ और माइनस दस हो गया, ठीक है। ये आठ हो गया माइनस दस, आठ माइनस दस यानी माइनस दो। तो जो एवरेज होगा इन तीनों का, उसे ये भी कॉप अप करना पड़ेगा, यानी इसकी कमी भी वो पूर्ति करेगा, क्योंकि ये माइनस दो आ गया, माइनस दो यानी एवरेज को दो बटा तीन बढ़ना पड़ेगा। तो आप देखते हैं बयालीस तीन एक सौ छब्बीस और दो एक सौ अट्ठाईस बटा तीन, यानी इसका टोटल जो आएगा एक सौ अट्ठाईस आएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में। क्वेश्चन में आगे बोलता है कि अगर ये नंबर x है, x प्लस सिक्स हो गया, x प्लस फाइव हो गया, ठीक है, ठीक है, हाँ ये आ गया। अब आपने देखा इन तीनों का सम मिला के 128 है। अगर मैं छः पाँच ग्यारह इसमें से घटा लेता हूँ तो आ गया 117, ठीक है, 117 तीनों में बढ़ जाएगा, ठीक है। तो 39 ये आ गया, 39 का मतलब है ये 45 हो गया, ये 44 हो गया, इन दोनों का ही एवरेज पूछा है आपसे, तो इसकी मिडल वैल्यू हो गई 44.5। हाँ ये जरूर कहेंगे कि ये क्वेश्चन थोड़ा कैलकुलेटिव था, इसमें आपको ये वाला पार्ट बनाना पड़ा। हालांकि ये जरूर कर सकते थे, ये चीज़ हम क्योंकि डेली रूटीन में काफ़ी करते हैं। आपने देखा दो कम हो गया, ये देखा चार ज़्यादा हो, चार दो ज़्यादा हो गया, ये आठ हो गया माइनस दस यानी माइनस दो, दो बटे तीन जुड़ेगा एक सौ अट्ठाईस आ जाएगा। आप ये कर सकते हैं तीनों का सम एक सौ अट्ठाईस, यहाँ से शुरुआत कर सकते हैं, यहाँ से शुरुआत ना करके, ये केवल समझाने के लिए बताया जा रहा है, पर प्रैक्टिस अच्छी है तो आप डायरेक्ट यहाँ से करिए, बेटर रहेगा, ठीक है। तो देखिए आज के सेशन के अंदर आज के सेशन के अंदर हमने कोशिश करा कि भाई 18 pre का जो आपका पेपर आया था 4 june का पहली शिफ्ट का, जो आप लोग कहते हैं कि काफ़ी मुश्किल था, मुश्किल मैं नहीं कहूँगा पर ये जरूर कहूँगा कि थोड़ा प्रैक्टिस ना अच्छे लेवल पर होना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि आप देखें कि बेसिक कैलकुलेशन, ठीक है, जैसे आप अगर डीआई का क्वेश्चन देखा आपने, अगर आप ऐड ही करने बैठ जाएंगे उसे, ठीक है, तो दिक्कत ही रहेगा कि आप लगातार उसे लिखे जा रहे हैं और ऐड कर रहे हैं। फिर मैंने बताया आपको दो चार जगह कि आपको ये स्टेप स्किप करने पड़ेंगे, और जो आप क्लास करते हैं आपको देखा होगा कि आपने कि क्लास में भी मैं स्टेप बाय स्टेप नहीं लिखवाता, मैं ये बताता हूँ आपको कि पहले ये स्टेप अगर इतने लिखते थे तो अब आपको ये ये लिखने स्टेप स्किप करने पड़ेंगे, तो वही चीज़ आपको एग्जाम में भी लगानी पड़ेगी। ज्योमेट्री वगैरह का मेंस्ट्रुएशन का पार्ट बहुत हल्का था इस एग्जाम के अंदर, इस पेपर के अंदर। आगे और शिफ्ट के अंदर देखेंगे एग्जाम कैसे कैसे आता है, ठीक है। आज के सेशन में हम इतना ही देखेंगे, बाकी आगे नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट पेपर के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।